हेलो माई डे स्टूडेंट्स वेलकम टू डे के वी फार्मा गाइडेंस एक बाए फिर आप लोंके बीच और आज मैं आप लोंको बताने वाला हूँ कि जो पिछले वीडियो लेक्चर में मैंने आर आर बी में फार्मासिस की जो वेकेंसी का नोटिफिकेशन आया था उसी का डिटेल नोटिफिकेशन मुझे मिला है उसी डिटेल नोटिफिकेशन के बारे में बात करेंगे कि कितनी फार्मासिस की वेकेंसी आई है क्या उसकी eligibility criteria क्या है examination pattern क्या होने वाला है और साथ ही साथ इसका syllabus क्या है सारी चीज़े मैं आपको बताने वाला हूँ तो ये पीडिय पूपन है Centralized Employment Notification CEN No.04 Obligue 2024 और इसी Notification PDF को जब स्क्रॉल करके आप नीचे आएंगे तो आपको सारी information मिलेगी और यहाँ पर जो सबसे पहला information आपको मिल रहा है डेट का और जो डेट का information दिया गया है कि जो opening date है आपकी वो opening date है 17-8-2-0-4 जो previous video lecture में बता चुका हूँ और जो closing है आपका वो है 16-9-2024 यानि 17 तारिक से form open होगा और 16-9 को form आपका खतम हो जाएगा यानि बंद हो जाएगा ठीक है तो एक तो हो गई इसकी यह date के बारे में आपको इस PDF में information मिल जाएगा और यहाँ पे आपको pharmacist मिलेगा आपको देखें हैं तो 13 नंबर के pharmacist इंट्री ग्रेड और जिसकी age दी गई है 22-38 minimum 20 और maximum 38 और जो vacancy आई है वो vacancy आई है 246 यानि 246 post आपकी यहाँ पे देखने को मिल रही है बहुत ही बड़ी vacancy है और अगर आप अच्छे से तयारी करके इसको देंगे तो आप central government के अंदर आप job पा जाएंगे ठीक है तो यह आपकी 246 post आपको यहाँ से मिल रही है अब इस PDF को नीचे scroll करके आएंगे तो आपको तमाम information मिलेगी important instruction में पहले लिखा है कि जो form fill up होगा वो online mode से ही आपका होगा और online mode में ही आपको कराये जाएगा अब यह general instruction आपको दिया गया यह सारी चीज़े आपको मिलेंगी और यहाँ पे आपको इस तरह से scroll करते बेजाएंगे यह different reason आपको दिये गया है और वो सारी चीज़े आपको यहाँ पे दिया गया है age का relaxation भी दिया गया है कि SCST को 5 साल OBC को 3 साल और इसी तरह से जो आप scroll करके नीचे आते जाएंगे तो आब यहाँ पे आठवे नमपेज पे देखें तो यहाँ पे fees की information दिया गया है कि all candidate ठीक accept category mention जो बिल किया गया है उनको छोड के जो आपका firm का जो fees है that is a 500 और जो SCST है ex-serviceman है PWD है female है transgender है economically backward class में है ठीक OBC EWS should not be confused with OBC और EWS यानि EBC जो है economically backward class ही OBC और EWS से confused नहीं होंगे इनका जो fees है that is a 250 यानि दो फार्म है 500 and 250 तो यह fees हो गई आपकी अब इसी तरह से scroll करके जब आप चलेंगे तो आप देखेंगे कि यह सारी information दी गई यहाँ पे इसको scroll करके चलते जाएंगे कि eligibility criteria कहा है इसको देखेंगे यहाँ पे अब आपको मिला how to apply कैसे आप इसको apply करेंगे तो online mode से आपको apply करना है यह different आपके reason है जहाँ पे vacancy आपको मिलेगी अभी अभी हम लोग देखेंगे आप देखेंगे कि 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 पोस्ट आपकी है और क्या उसकी eligibility criteria है तो यहाँ पे अनेक्जर A में आपको मिलेगा उसके बारे में जानकारी तो इसको scroll करके देंगे ग्यारे नंबर पे अगर आप देखेंगे तो सबसे important चीज अब आपको यहाँ मिलने वाली है ग्यारे पे pharmacist entry grade यहाँ पे मिलेगा C2 category के और जो eligibility criteria दिया 10 प्लस 2 और equivalent with a diploma in pharmacy यानि एक चीज तो clear हो गया कि D-farm वाले बच्चे इसको apply कर सकते हैं 2nd और फिर आप लिखा गया registered as a pharmacy act 1948 D-farm के साथ आपका pharmacy council में registration भी होना चाहिए 2nd bachelor degree pharmacy और registered pharmacist यानि ये post diploma और bachelor दोनों के लिए है लेकिन condition ये है कि दोनों registered pharmacist होने चाहिए तब भी आप eligible होंगे यानि यादिका diploma 2 यर का किया या तब भी आप eligible है और bachelor आपने किया है 4 years का तब भी आप इस post के लिए eligible है और इस post को आप fill कर सकते हैं तो ये सबसे important चीज थी आपकी eligibility criteria यानि D और B दोनों candidate यहाँ पे eligible है आप दोनों candidate यहाँ पे आप देख सकते हैं अब यहाँ पे अगर आप देखें तो इस period यहाँ के 21 से जब एन एक जब भी में तो आपको post wise मिलेगा कि कहाँ पे क्या है जैसे आप देख रहे हैं आप इसी तरह से आएंगे प्रयाग राज जैसे प्रयाग राज में आप देखें तो प्रयाग राज में फार्मसिस की आपको vacancy दिख रही है यह 11 नंबर फार्मसिस की vacancy आपको दिख रही है और unreserved यह आपका 131 फिर इसी तरह से आपको total post जो आपको दिख रही है यह फार्मसिस 5, 2, 7, 1, 8 post तो यह आपको प्रयाग राज में आपको 8 post मिल रही है इसी तरह से सब फिर आप इसको नीचे scroll करके जब आएंगे तो different आपके reason में आपको यहाँ पे फिर मिल रहा है आप देखें अजमेर में आपको 7 post मिल रही है इसी तरह से scroll करके जब आप आ गोपाल में 3, 3, 6 post मिल रही है इसी तरह से आप पूरे reason wise आप देख सकते हैं कि फार्मसिस की कितनी vacancy आपको मिल रही है यहाँ पे देखें आपको चंडीगर में आपकी 8 post होने वाली है तो यह सारे आपको post मिल जाएंगे अगर आप देखें चिन्नई में सबस्यादा post इसी तरह से आपको हर reason में आपको मिल जाएगा और आप यह चीजों को देख सकते हैं ठीक इसी PDF में आपको reason wise मिल जाएगा अब आपका मिलेगा यहाँ पे syllabus for the various post अब आपका syllabus क्या होने वाला है यह देखें तो फार्मसिस ग्रेड में अगर आप syllabus देखें तो इस syllabus में आप पर कि की इस पर्मसिट के लेना आओ आप से स्वार्मसिट स्वार्मसिट कर रहें ओ्रणिक केमस्ट्री में लूज्री मैथमेट्र इखें ठाडिक करें अर्ग्यमें Τлось माइक्रो बालोजी मेडिसीनल ताब जो बैच्छलर महिटे अप यहाँ पर ङॉरा देखने को मिल रहा बायो टेक भी आपका quality assurance भी है तो आपको B-pharma का जो syllabus मिलना वो entire syllabus आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है तो यह syllabus भी आपको मिल रहा है कि क्या के syllabus आपका आने वाला है यह सारी चीजे अब यहाँ पर देखें एक चीज और दिया गया है कि आपका जो test होगा वो test दो सिस्टम में होगा एक तो subjective होगा जो आपको यहाँ पर syllabus दे दिया गया दूसरा आपको यहाँ पर दिया गया है कि एक common for all सबके लिए common paper होगा यानि जब आप exam देने जाएंगे तो दो paper होगे आपके चीक एक तो subjective आपको मिल गया वो और एक common होगा जिसमें जन्रल अरिफ्मेटिक्स इंटेलिजेंस अरिजनिंग जन्रल अवेर्नेस और जन्रल साइन्स यह सारी चीज़े दी गहीं आपको यह भी आपको paper देना है यानि यहाँ आपको दो paper देने एक सब्जेक्टिव and search में common paper है जिसमें आपका arithmetic यानि elementary mathematics आपको दिख रहा है general intelligence आपको मिल रहा है awareness का जो current affair है और general science मतलब physics chemistry and life sciences से up to 10 standards CBSC जो का syllabus है उससे आपको कुछ general science के questions भी आपको पूछे जाएंगे ठीक अब यहाँ पर कुछ formats दिएगा है आपको जो भी formats अगर आप देखें तो जो आपको format है जैसे OBC non-crimalier का तो यह आपको certificate आपको यहाँ से मिलेगा तो यह RRB की vacancy थी डिफर में जिसमें paramedical के बहुत सारी post आये थे जिसमें pharmacist की 246 post आपको मिली है जिसमें B और D दोनों आप eligible हैं और आपको सारी चीज़े मैंने बता दी opening और closing date भी जैसे ही यह online platform पे मुझे देखने को मिलेगा तो मैं आपनों को inform करूंगा कि online platform पे आगया और आप इस one को fill up कर सकते हैं तो information अच्छी लगी हो तो like का बटन दबाईए share करिए और अपने दोस्तों के साथ भी इसको share करिए बदाईए किसी तरह से कुछ और informative वीडियो के साथ फिर मिलेंगे next वीडियो में till then good bye have a nice day